आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन है हमारे पास angiosperms and gymnosperm resemble in having, मतलब जो एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म है उन दोनों में क्या सिमिलैरिटी है। तो हमें पता है कि एंजियोस्पर्म जो होते हैं वो मोर कॉम्प्लेक्स प्लांट होते हैं और जो जिम्नोस्पर्म होते हैं वो थोड़े सिंपलर प्लांट्स होते हैं, ठीक है। जो जिम्नोस्पर्म होता है वो हमें पता है कि उसमें क्या प्रेजेंट होता है, नेकेड सीड प्रेजेंट होता है, ठीक है। मतलब इसमें क्या क्या नहीं होगा, सीड कोट एब्सेंट होता है, ठीक है। और इसे हम क्या कहते हैं, ट्रू सीड नहीं कहेंगे, क्योंकि जो ट्रू सीड होता है उसमें क्या प्रेजेंट होगा, सीड कोट प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो जो एंजियोस्पर्म होते हैं उसका मतलब क्या होगा, एंजियोस्पर्म में क्या प्रेजेंट होता है, सीड कोट प्रेजेंट होता है, ठीक है। जो ओव्यूल होते हैं उसके ऊपर टेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, ट्रू सीड कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या प्रेजेंट होता है, सीड कोट प्रेजेंट होता है, ठीक है। उसके बाद हमें दिया हुआ पर इनमें कुछ सिमिलैरिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें हमें बताना है कि कौन सी सिमिलैरिटी है। तो हमारे पास ऑप्शन है, option one vessel in wood, मतलब जो वुड होती है उसमें वेसल्स होती हैं। ऑप्शन टू है mode of fertilization, option three है sessile and oblong leaves leaflets, और ऑप्शन फोर है सिसाइल एंडोस्पर्म। तो सिसाइल का मतलब क्या होगा, जो अपने बेस पार्ट से कनेक्टेड होते हैं डायरेक्टली, वो किसी भी स्टॉक या स्टेम की हेल्प नहीं लेते हैं, ठीक है। तो जो हमें पता है कि जो एंजियोस्पर्म में मोड ऑफ फर्टिलाइजेशन होता है वो क्या होता है, डबल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है, डबल फर्टी डबल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है। और उसके बाद जो हमारा जो जिम्नोस्पर्म होते हैं उसमें हमें पता है ट्रू सीड नहीं है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, मोटाइल स्पर्म प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इसमें किससे होता है, पॉलन ट्यूब की मदद से होता है फर्टिलाइजेशन, ठीक है। तो ये तो हमारा नहीं हो सकता। तो जो दोनों एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म होते हैं उसमें कैसी लीफ प्रेजेंट होती है, ओब्लोंग लीफलेट प्रेजेंट होती है। ओब्लोंग लीफलेट क्या होती है, जो दोनों साइड से पैरेलल हो और जो कॉर्नर से राउंड हो उसे हम क्या कहते हैं, ओब्लोंग लीफ कहेंगे। तो ये हमारी क्या है, ओब्लोंग लीफ है। और सेसाइल का मतलब क्या होगा, जो किसी जो बेस पार्ट से अटैच्ड है, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर इसमें क्या रहेगा, ऑप्शन थ्री।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।